प्रशन की सीमा क्या होगी? ये एक ऐसा प्रशन है जो हमारे दार्शनिक लोगों को, फिलोसोफर्स को, साइन्टिस्ट को, वैज्यानिकों को बहुत परिशान कर रहा है कि आखिरकार हमारे आंत्रिक्ष की सीमा क्या है? हमारा जो स्पेस है, कितना उपर हम जा सकते हैं, कितना आगे क्या क्या है? इसके बारे में गुत ही सुलजेगी, नहीं सुलजेगी, खैर ये तो बात की बात है लेकिन मैं आपको बताना मांगता हूँ कि आज आपके सामने ये जो पिक्चर दिखाई दे रहा है ये वायजर एक का पिक्चर है, ये रियल पिक्चर है जो आप देख रहे हैं, बाही तरफ इस वायजर एक का ये वायजर एक को अमेरिका ने छोड़ा था 1977 में और बीच में ये काम करना बंद कर दिया था, फिर इसे ये काम करने लगा अब ये दुनिया का सबसे दूर का आपजेक्ट बन गया है, सबसे दूर का जो आंतरिक्ष यान है जिसे हम कह सकते हैं, ये बन गया है आपको पता है ये कितनी दूर है पृत्वी से, पता आ गया है कि इसकी दूरी पंदरा अरब मेल दूर है, पृत्वी से ये पंदरा अरब मेल अरे साब उसके बारे में तो हम सोच भी नहीं सकते हैं कि ये कितना होगा और ये मज़े की बात ये है कि अभी भी ये अपना सिगनल पृत्वी की और भेज रहा है और भी बहुत इंट्रेस्टिंग बात में है बीच में ये काम करना बंद कर गया था लेकिन फिर भी साइंटिस्टों ने अपना धैर ये नहीं खोया और उसको ठीक करके फिर से वो काम करने लगा है और इसके साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूँ जो आप दाइनी तरफ पिक्चर के दाइनी तरफ देख रहे हैं भी रियल पिक्चर है हाला कि आप उसको डीटेल में नहीं देख पाएंगे क्योंकि ये बहुत छोटा है जो एरो आपको दिखाई दे रहा उस एरो के दाइनी तरफ बिलकुल दाइनी तरफ एक छोटा सा डॉट बना हुआ है चोटा सा वाइट सा डॉट वो डॉट मालूम क्या है वो हमारी पृत्वी है कहने का मतलब इस पंदरा अरब मील की दूरी से जब वोयजर एक ने जब पिक्चर लिया अर्थ का तो एक डॉट के समान दिखाई देरा शायद आपको छोटा सा भी दिखाई नहीं देगा लेकिन अगर आप इसको बड़े स्क्रीन में देखें इस पिक्चर को तो आपको एक छोटा सा डॉट दिखाई देगा और वो हमारा अर्थ है वो हमारी पृत्वी है जिसमें हम सब रहते हैं ये साब एक ऐसा करिश्मा सा है जो हमारे माइन को बैफल करता है सोचता है कि हमारा माइन कितना परमेश्वन ने जबरदस्ट बनाया कि हम इस सब चीज़े कर सकते हैं और चीज़ बता हूँ आपको कि इसकी जो स्पीड है वोयजर वन की स्पीड है वो करीब 38,000 मिल प्रती घंटा उस स्पीड से वो आगे बढ़ रहा है और हमारे वैग्यानिकों को ये नहीं पता कि ये कितना आगे जाएगा, कहां ये खराब होगा, कहां ये अनंत में खो जाएगा कोई कुछ कह नहीं सकता है लेकिन इतनी बात ये है कि ये संकेत भेज रहा है, इलेक्ट्रोनिक सिगनल भेज रहा है यहां से और जिसको हमारे वाइग्यानिक उसको इंटरपेट कर रहे हैं, उसका अर्थ निकाल रहे हैं, अच्छा एक और बात इसके बारे में ये है, कि जब ये मैसेज भेजता है वोयाजर एक प्रित्वी को, तो प्रित्वी तक आने में इसको 22.5 घंटे लगते हैं, और वो भी किसी स्पीड से 186,000 माइल पर सकेंड के हिसाब से ये 22 घंटे लेता है, अपने भेजेवे मैसेज को हमारे प्रित्वी तक पहुंचने में, और प्रित्वी से वोयाजर वन तक पहुंचने में फिर 22 घंटे लगते हैं, तो ये बड़ी चबतकार वाली बाते हैं, जो हमारे वज् मिलकी वे से बहुत दूर है, वो मिलकी वे जिसमें हमारी प्रित्वी है, सूर्य मंडल है, और भी दूसरे तारे वगरा पाए जाते हैं, और ये आगे बढ़ता ही जा रहा है, ये वोयाजर वन की एक जबरदस पिक्चर है, जो मैं आज आपके सामने दिखा रहा हूं, आख इसका या आंतरिक्ष का, बाइबल हमें बताती है कि आदी में परमेश्वन ने आकाश और प्रित्वी की रचना की, मैं आपके लिए पढ़ देता हूं, पाये जाता है उत्पत्ति उसका पहला अध्याए, जहां पर क्रियेशन के बारे में, सुरिष्टी के बारे में, जब हो गया, और यह इतना वास्ट है, इतना बड़ा है कि हमारा दिमाग, हमारा मस्तिष्क, गिव अप कर देता है, समझ नहीं पाता है, उत्पत्ति उसका पहला अध्याए और उसका पहला पद, आदी में परमेश्वन ने आकाश और सृष्टी की, प्रित्वी की सृष्टी की रचना की, और उसी में आप और हम आज इस प्रित्वी में रहते हैं, और आकाश मनल कितना बड़ा है भाई, वो तो हम कह नहीं सकते हैं, पता नहीं हो सकता है, अनंत का हो, ना हो, यह तो अभी इसके बारे में साइंटिस्ट लोग, भैग्यानिक लोग, इसके बारे में रि जरा है, उससे हम शायद बहुत कुछ सीखेंगे और दुसरे तारागणों के बारे में, लेकिन मैं आपको यह इसलिए पिक्चर दिखाना मांगता हूं कि हमारा माइंड जो है, वो कितना जबरदस्त है कि यह सब चीज़े करके दिखा देता है, और माइंड से ही हम समझ सकत है कि परमेश्वर कितना महान है, और हमें उसको धन्यवाद भी देना है, इस सब बातों के लिए, चली मैं कुछ पदों को आपके लिए पढ़ना मांगता हूं, जैसे कि मैं पढ़ोंगा भजन सहिता च्छतीस पांच, भजन सहिता उसका च्छतीस अध्याय और पांच पद यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ, कि हे यहुआ, तेरी करुणा स्वर्ग में है, तेरी सच्चाई आकाश मंडल तक पहुंची है, अब सोचिए मनुष्य क्या है, यार, मनुष्य क्या है, अब देखी वो जो एरो मैंने दिखा आपको वाइट कलर में, उसके आगे दाईं तरफ एक छोटा सा बिंदू है, छोटा सा डॉट है, और वही डॉट हमारी पृत्वी है, जहां पर हम रहते हैं, लड़ते हैं, जगडते हैं, स्वार्थपन हैं, पाप है, लेकि उसी में प्रभू परमेश्वर का क्या है, प्र प्रभू परमेश्वर कितना प्यार करता है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत सा प्रेम किया, कि उसने अपना एकलोता पुत्र दे दिया, ताकि जो को इस पर विश्वास करे, नाश्न हो परंथु अनंत जिवन पाई, ये आकाश मंदल में छोटा सा डॉट, जो हमारे प्रभू परमेश्वर कितना महान है, यशाया उसका 40 अध्याय, 21 और 22 बद मैं आपके लिए पढ़ देता हूं, यशाया उसका 40 अध्याय, और उसका 21 और 22 बद, क्या तुम नहीं जानते, क्या तुमने नहीं सुना, क्या तुमको आरम ही से नहीं बताया गया, क्या तुमने पृत्वी की ने पढ़ने के समय ही से विचार नहीं किया ये वो है जो पृत्वी के घेरे के उपर आकाश मंडल पर विराजमान है और पृत्वी के रहने वाले किसके समान है टिड़ी के तुल्य है टिड़ी कितनी बड़ी होती है पता नहीं आपने देखा है की नहीं लेकिन मैंने देखा टिड़ी छोटी सी होती है और प्रित्वी के रहने वाले टिड़ी के तुल्य है जो आकाश को मलमल के समान फैलाता और ऐसा तान देता है जैसा रहने के लिए तंबू उताना जाता है क्या बात है हमारा जो आंतरिक्ष है बहुत वास्ट है बहुत बड़ा है इसकी हम अपने मन से दिमाग से इसकी हम कलपना भी नहीं कर सकते कि कितना वास्टने से कितना बड़ा महान ये बड़ा है जो स्पेश जिस हम कहते हैं आंतरिक्ष चलिए मैं कुछ और पतों को आपके सामने पढ़ूंगा यह अंत्रिक्ष के बारे में स्पेस के बारे में कि परमेश्वर कितना महान है जो हमारे लिए बनाया और हम क्या हैं छोटे से डाट है छोटे सा बिंदू और अगर और दूर गए तो वो बिंदू भी नहीं दिखाई देगा चलिए मैं आपके लिए पढ़ता हूँ भजन सहिता उन्नीस एक से छह भजन सहिता उन्नीस और उसका एक से छह यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है आकाश इश्वर की महिमा का वर्णन कर रहा है और आकाश मंडल उसकी हस्त कला को प्रगट कर रहा है दिन से दिन बाते करता है और राद को राद ज्ञान सिखाती है ना तो कोई बोली है और ना कोई भाषा जहां उनका शब्द सुनाएं नहीं देता है उनका स्वर सारी प्रित्वी पर गूंज गया है और उनके वचन जिगत की छोर तक पहुँच गया है उनमें उसने सूर्य के लिए एक मंडब खड़ा किया है जो दूले के समान अपने महल से निकलता है वह शूर्वीर के समान अपनी दोड़ दोड़ने को हर्शित होता है वह आकाश की एक छोर से निकलता है और वह उसकी दूसरे छोर तक चक्कर मारता है और उसकी गर्मी सब को उसकी गर्मी सब को पहुँचती है yohwa की ववस्ता खरी है वा प्राण को बहाल कर देती है yohwa के नियम विश्वास योग्य है साधरन लोगों को बुद्रि मान बना देते हैं yohwa की उब्देश सिद्ध है हिर्दे को आनिंदित कर देते है yohwa की आगया निरमल है वा आखो में निर्जोती फिर उसने कहा उसका वचन कितना सिद्ध है, यहुवा का भय पवित्र है, वह अनंत काल तक स्थिर रहता है, यहुवा के नियम सत्य और पूरी रिती से धर्म हमें है, तो हम यहाँ पर देखते हैं, कि किस प्रकार से परमेश्वर के वचन में, जो वचन सही था उसका उन्नी स अध्या में हमने भी आपके सामने पढ़ा, कि कैसे परमेश्वर शेकी आकाश की स्रिष्टी कि, आकाश मंडल की स्रिष्टी की, तारगणों की स्रिष्टी की, प्रित्वी की अब हम अपने इस वाय जर एक स्पेस क्राफ देख रहे हैं, जो signal इसने भेजा स्थिर इसने भे बहुत इंट्रेस्टिंग है परविश्वर का धन्यवाद हो कि हमारा जो स्पेस हमारा जो आंतरिक्षा इतना इतना ग्रेट है इतना बड़ा है जिसकी हम कलपना भी नहीं कर सकते चलिए एक दो पद और मैं आपके लिए पढ़ देता हूं भजन सहिता आठ और उसका तीन से छे भजन सहिता आठ और उसका तीन से छे मैं आपके लिए पढ़ देता हूं जब मैं आकाश को जो तेरे हाथों का कारिय है सुनिये साब जब मैं आकाश को जो तेरे हाथों का कारिय है और चंद्रमा और तारागण को जो तूने निक्त किये हैं देखता हूं तो फिर क्या है एक प्रफ्षन है तो मनुष्य क्या है कि तू उसकी उसको इस्मरण रखे आदमी क्या Хै कि तू उसकी सुधि ले क्योंकि तून highly उसको परमेश्वर से थोड़ा ही कम बनाया है और महिमा और प्रताप का मुकुट उसके सिर पर रखा है, तू ने उसे अपने हाथों के कारियों पर प्रभूता दी है, तू ने उसके पाउं तले सब कुछ कर दिया है तो यहाँ पर हम देखते हैं कि परमेश्वन ने हम सबों के लिए किया, वो माइन दिया है, जिससे कि हम यह बाते समझ सकते हैं देखे हमारा माइन कभी-कभी भरष्ट कारी सोचता है, भरष्ट कलपनाएं बुरी बातें भी सोचता है, लेकिन हमारा माइन अच्छी, पवित्र बातें वचन के बारे भी सोचता है, वही माइन जिसने इससे स्प्रेस का क्राफ्ट को त्यार किया Voyager 1 को और 50 साल के बाद भी ये चला जा रहा है अपने गंतव्य स्थान को अब कहां तक जाएगा कुछ पता नहीं है साइंटिस तभी भी इसके बारे में सोच रहे हैं कि इस कांत कैसा होगा लेकिन इस प्रकार की चीजों से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं परमेश्वर के आकाश मंडल के बारे में मिलकीवे के बारे में तारागणों के बारे में और ये भी हम सीखते हैं कि मनुष्य क्या है यार क्या है एक छोट ऐसा टिड़ी धूल का तिनका छोटा सा है साब उसी को परमेश्वर प्यार करता है उस अर्थ को उस पृत्वी को जिसको उसने बनाया और जिसमें उसने अपने महिमा के लिए लोगों को रखा आपको और मुझको कि हम अपने जीवन के द्वारा उसको प्रभू करहन करने के द्वारा अपना जीवन बिताएं और इसी पृत्वी पर इसी पृत्वी पर जो डॉट से भी छोटा है जो एरो जो मैं आपको दिखा रहा हूं इस पिक्चर में डॉट से भी छोटा है बिंदू से भी छोटा है और ये छोटा होता चला जाएगा जितना दूर स्पेस्क्राफ्ट जाएगा है ना और इसी अर्थ में इसी पृत्वे में हमारे प्रभुष मसी आए दोजार वर्ष पूरवर क्या अजीब सा लगता है ना सोचने में इस छोटे से डॉट में प्रभु परमेश्वर ने जनम लिया और है ना चला गया और उसने कहा कि जैसे मैं उपर जा रहा हूँ वैसे एक दिन वापस भी आऊंगा किस लिए अपने लोगों को लिने के लिए जो उसको प्यार करते हैं जिन्होंने उसको धार करता माना है जो उसको प्रभू मानते हैं सच्चा परमिश्वर मानते हैं और स्रिष्टि करता मानते हैं जो हमारे चारो तरफ जो Space है, तारागन, मिलकी, वे, शूरी, चरंडरमा, इस सब वो जबरदस चीज़ है हमारे चारो तरफ वो परमिश्वर स्रिष्टि करता हमें वापस लेने के लिए फिर से आएगा तो ये आज का जो मैं आपके सामने जो बता रहा हूँ कि कितना महान हमारा स्पेस है, अंतरिक्ष है और ऐसा लगता है कि इसकी कोई सिमाब नहीं नहीं है, कितना उपर जाएंगे कितना जाएंगे, कितना जाएंगे जो हमारे दिमाग से परे है और यह वह जो जा रहा है जैसे मैंने शुरू में आप से कहा था इसकी स्पीड जो है 38,000 मेल प्रती घंटा 38,000 मेल प्रती घंटे के हिसाब से यह आगे बढ़ता चला जा रहा है बहुत फास्ट है हम तो सोच भी नहीं सकते और पता नहीं इसका आ यह वापस तो आएगा नहीं कहीं स्पेस में अंतरिक्ष में यह लॉस्ट हो जाएगा खो जाएगा पता नहीं कह रहा है जो भी इसने अभी तक information भेजी है वो परमेश्वर को महिमा देने योग है क्योंकि हम बहुत सारी चीजें इन स्पेस क्राफ्ट के द्वारा जानते ह अरे साब चंद्रमा तो कुछ भी नहीं है चंद्रमा तो हमारा next door neighbor है यह देखिए Voyager 1 को जो 15 अरब मेल दुनिया का सबसे दूर का मनुष्य द्वारा भेजा हुआ अबजेक्ट है यह चीज है जो यह जा रही है हम धन्यवाद परमेश्वर का कि उसने हम ऐसा mind दिया है ऐस दिमाग दिया कि हम इन चीजों का विशकार कर सकते हैं और अच्छे कामों के लिए हम उसे इस्तमाल कर सकते हैं अपने मन को पवित्रता के लिए हम अपने मन को इस्तमाल कर सकते हैं हम उसकी स्रिष्टी के लिए आकाश मंडल के लिए जो उसने दिया उसका हम धन्यवाद है उसके उद्धार के लिए धन्यवाद दे क्योंकि इसी डॉट पर इसी पृत्वी पर 2000 वर्ष पूर्भ प्रभईश मसी आए जिन्होंने अपना बलिदान हमारे लिए किया और तीसरी दिन मुर्दों में से जी उठे तो मेरी ऐसी आशा है कि आपका इप्रतियुत्तर हो कि हम परमिश्वर को धन्यवाद दे इस आंत्रिक्ष स्पेस क्राफ्ट के लिए जो ये खोज भी करता चला जा रहा है और आगे पता नहीं क्या क्या खोज निकालेगा मैं तो बस रोज निउस सुनता रहता हूँ और फिर उसके बाद जो आपको बताना हो ताकि आपको उसको बता सकूँ परमिश्वर के बचन के आधार पर तो क्या हम परमिश्वर को धन्यवाद दे उस स्रिष्टी के लिए उस आकाश मंडिल के लिए उस सूरे चांद सितारों के लिए उस उद्धार के लिए उस दिमाग के लिए जो परमिश्वर ने मनुश्य के अंदर डाला है ताकि इसे सही रूप से इस्तमाल कर सके चलिए हम धन्यवाद देते प्रभुजी तेरा धन्यवाद हो इस वायजर वन के लिए जो तैर रहा है जो हमसे पंदरा अरब मिहल दूर है और आगे और भी शायद बहुत सारी बाते बताएगा लेकिन जब देखते हैं कि छोटा सा अर्थ छोटी सी प्रिथवी एक डॉट के बराबर है एक बिंदू के बराबर है जिसको तू प्यार करता है जिसमें हम लोग रहते हैं तूने इस प्रिथवी की सुधी ली हमारी सुधी ली और हमारे पापों को दूर करने का एक उपाय निकाला हम धन्यवाद देते हैं प्रभजी प्रभु परमेश्वर इश्व मसी के लिए उसके बलिदान के लिए उसके उद्धार के लिए उसके जी उठने के लिए उसके जीवन के लिए जो हमारा जीवन बन जाता है प्रभु जी हम तेरा इन बातों के लिए धन्यवाद देते हैं और हमें ऐसी और भी बाते सिखा जिससे की हम आनंदित बने रहें और तेरे बारे में और सीखें इन सब चीजों के दोरा ताकि तेरे नाम की महिमा हो युगान युग तेरी नाम की महिमा होती रहे येश्यमसी के नाम के दोरा मांगते हैं आमेन